हर्याना की हर अपडीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें एस टीवी हर्याना निजूज देश वाचियों को आदर पूरवग नवश्खार कोरोना संक्रमन से मुकाबला करते हुए कि दुनिया को अब चार महिने से ज़्यादा समय बीद गया है इस दोरां तमाम देशों के 42 लाग से ज़्यादा लोग कोरोना से संक्रमित हुए है पौने तीन लाग से ज़्यादा लोगों की दुखद मृत्य हुई है भारत में भी अनेक परिवारों ने अपने स्वजन खोए है मैं सभी के प्रती अपनी संवेदना व्यक्त करता हूँ साथियों एक वायरस ने एक वायरस ने दुनिया को तहस नहस कर दिया है विश्व भर में करोडों जिन्दगियों संकट का सामना कर रही है सारी दुनिया जिन्दगी बचाने में एक प्रकार्चे जंग में जुटी है हमने ऐसा संकट न देखा है नहीं सुना है निश्चित तोर पर मानव जाती के लिए ये सब कुछ अकल्पनिया है ये क्राइसिस अभुद्पूर्वा है लेकिन ठकना हारना तूटना बिखरना मानव को मिजूर नहीं है सतर्क रहते हुए ऐसी जंग के सभी नियमों का पालन करते हुए अब हमें बचना भी है और आगे बढ़ना भी है आज जब दुनिया संकट में है तब हमें अपना संकल्प और मजबूत करना होगा हमारा संकल्प इस संकट से भी दिराट होगा साथियों हम पिछली सताब्दी से ही लगातार सुनते आए है कि 21 सदी हिंदुस्तान की है हमें कोरोना से पहले के दुनिया को वैशिक व्यवस्थाओं को विस्तार से देखने समझने का मोका मिला है कोरोना संकट के बाद भी दुनिया में जो स्थीत्या बन रही है उसे भी हम दिरंदर देख रहे हैं जब हैं दोनों कालखंडों को भारत के नजरिय से देखते हैं तो लगता है कि 21 सदी भारत की हो ये हमारा सपना ही नहीं ये हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्ग क्या हो विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है आत्म निर्भर भारत हमारे हाँ शास्त्रों में कहां आपदा को अउसर में बदलने की भारत की ये द्रश्टी आत्म निर्भर भारत के हमारे संकप के लिए उत्तनी ही प्रभावी सिद्ध होने वाली है साथियों आज विश्व में आत्म निर्भर सब्द के मायने पुरी तरह बदल गए है ग्लोबल वर्ल में आत्म निर्भरता की डेफिनेशन बदल रही है अर्थ केंदरित वैश्वी करण बनाम मानव केंदरित वैश्वी करण की चर्चा आज जोरों पर है विश्व के सामने भारत का मुल्भु चिंतन आशा की किरण नजर आता है भारत की संस्कृती भारत के संस्कार उस आत्मनिर्भरता की बात करते हैं जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम कंप है विश्व एक परिवार भारत जब आत्मनिर्भरता की बात करता है तो आत्मकेंद्रीत व्यवस्था की वकालत नहीं करता है भारत की आत्मनिर्भरता में संसार के सूख सहयोग और शांती की चिंता होती है जो संस्कृती जय जगत में विश्वास रखती हो जो जीव मात्र का कल्यान चाहती हो जो पूरे विश्व को परिवार मानती हो जो अपनी आस्था में माता भुमिही पुत्तो अहम पृत्विया इसकी सोच रखती हो जो पृत्वी को मा मानती हो वो संस्कृती वो भारत भुमी जब आत्म निर्भर बनती है तब उससे एक सुखी समरुद्व विश्व की संभावना भी सूनिश्चित होती है भारत की प्रगती में तो हमेशा विश्व की प्रगती समाहित रही है भारत के लक्षों का प्रभाव भारत के कारियों का प्रभाव विश्व कल्यान पर पड़ता ही है जब भारत खुले में सौच से मुक्त होता है तो दुनिया की तश्वीर भी बदलती है टी बी हो कूपोशन हो पोलियो हो भारत के अभ्यानों का असर दुनिया पर पड़ता ही है इंटरनेशनल सोलर अलाइंस ग्लोबल वार्मिंग के खिराब भारत की दुनिया को सौगात है इंटरनेशनल योगा दिवस की पहल मानुव जी नोगन को तनाव से मुक्ति दिलाने के लिए भारत का उफार है जिन्दगी और मौत की लड़ाई लड़ रही दुनिया में आज भारत की दवाईया एक नई आशा लेकर पहुँचती है इन कदमों से दुनिया भर में भारत की भुरी भुरी प्रसंसा होती है तो स्वाभाविक है हर भारती अगर्व करता है दुनिया को विस्वास होने लगा है कि भारत बहुत अच्छा कर सकता है मानो जाती के कल्यान के लिए बहुत कुछ अच्छा दे सकता है सवाल यह है कि आखिर कैसे इस सवाल का भी उत्तर है 130 करोर दे सवाजियों का आत्मंदिर भर भारत का संकल साथियों हमारा सदियों का गवरवपुन इतिहास रहा है भारत जब समृत्य था सोने की चिडिया कहा जाता था संपन्न था तब सदा विश्व के कल्यान की राह पर ही चला वक्त बदल गया देश गुलामी की जंजीरों में जखड गया हम विकास के लिए तरस्ते रहे आज फिर भारत विकास की और सफलता पुर्वक कदम बढ़ा रहा है तब भी विश्व कल्यान की राह पर अटल है याद करिए इस सताब्दी की शरुवात के समय वाइटू के संकट आया था भारत के टेक्लोलोजी एक्सपर्ट्स ने दुनिया को उस संकट से निकाला था आज हमारे पास साधन है हमारे पास सामर्थ है हमारे पास दुनिया की सबसे बहतरीन टैलेंट है हम बेस्ट प्रोडक्स बनाएंगे अपनी क्वालिटी और बहतर करेंगे सप्लाइचेन को और आधुनिक बनाएंगे ये हम कर सकते हैं और हम जरूर करेंगे साथियो मैंने अपनी आँखों के सामने कच्च भूकम के वो दीन देखे हैं हर तरफ सिर्फ सिर्फ मलबा ही मलबा सब कुछ द्वस्त हो गया था ऐसा लगता था मानो कच मौत की चादर ओड़कर सो गया हो उस परिस्तिती में कोई सोज भी नहीं सकता था कि कभी हालत बदल पाएंगे लेकिन देखते ही देखते कच उठ खड़ा हुआ कच चल पड़ा कच बढ़ चला यही हम भारतियों की संकल पशक्ति है हम ठान ले तो कोई लक्ष असंभव नहीं कोई राह मुश्किल नहीं और आज तो चाह भी है राह भी है यह है भारत को आत्म निर्भर बनाना भारत की संक्रप शक्ति ऐसी है कि भारत आत्म निर्भर बन सकता है साथ्यों आत्म निर्भर भारत की यह भगवे इमारत पांच पीलर्स पर खड़ी होगी पहला पीलर इकोनोमी एक ऐसी इकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकी कॉंटम जंप लाए दूसरा पिलर इंफास्ट्रक्शर एक ऐसा इंफास्ट्रक्शर जो आदूनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्ट्रिम एक ऐसा सिस्ट्रम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकी 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेकनोलोजी डिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चोधा पिलर हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइबरन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी क्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुष है देश में डिमांड बढ़ाने के लिए डिमांड को पूरा करने के लिए हमारी सप्लाई चेन के हर स्टेक होल्डर का ससक्र होना जरूरी है हमारी सप्लाई चेन हमारी आपूर्ती की उस व्यवस्ता को हम मजबूत करेंगे जिसमें मेरे देश की मिट्टी की महक हो हमारे मद्दुरों के पसीने की खुश्मू हो साथियों कोरोना संकड का सामना करते हुए नए संकल्प के साथ मैं आज एक विशेश आर्थिक पैकेज की गोश्णा कर रहा हूँ यह आर्थिक पैकेज आत्म निर्भर भारत अभ्यान आत्म निर्भर भारत अभ्यान की एहम कड़ी के तौर पर काम करेगा साथियों हाल में सरकार ने कोरोना संकड से जुड़ी जो आर्थिक गोश्णाय की थी जो रिजर बैंक के फैसले थे और आज जिस आर्थिक पैकेज का एलान हो रहा है उसे जोड़ दें तो यह करीब करीब बीस लाग करोड रुपिय का है बीस लाग करोड रुपिय का है यह पैकेज भारत की जिडिपी का करीब करीब दस प्रतिशत है इन सब के जरीए देश के विबिन वर्गों को आर्थिक ववस्था की कडियों को बीस लाग करोड रुपिय का संबल मिलेगा सपोर्ट मिलेगा बीस लाग करोड रुपिय का एक पैकेज दो हजार बीस में देश की विकास यात्रा को 20 lakhs 2020 में आत्म निर्भर भारत भ्यान को एक नई गती देगा आत्म निर्भर भारत के संकल्प को सिद्ध करने के लिए इस package में land, labor, liquidity और laws सभी पर बल दिया गया है यह आर्थिक package हमारे कुटिर उद्ध्योक ग्रह उद्ध्योक हमारे लगू मंजोले उद्ध्योक हमारे MSME के लिए है जो करोडों लोगों की आजी विका का साधन है जो आत्म निर्भर भारत के हमारे संकल्प का मजबूत आधार है यह आर्थिक package देश के उस स्रमिक के लिए है देश के उस किसान के लिए है जो हर सिती हर मौसम में देश वास्चों के लिए दिन रात परिश्णम कर रहा है यह आर्थिक package हमारे देश के मद्यम वर्क के लिए है वित्मंत्री जी द्वारा आपको आत्मा निर्भर भारत अभ्यान से प्रेरित इस आर्थिक package की विस्तार से जानकारी दी जाएगे साथियों आत्मा निर्भर भारत बनाने के लिए बोल्ड रिफॉर्म्स की प्रतिविद्धता के साथ अब देश का आगे बढ़ना अनिवार्य है आपने भी अनुभव किया है कि बीते छे वर्षों में जो रिफॉर्म्स हुए उनके कारण आज संकट के इस समय भारत की विवस्ताएं अधिक सक्षम अधिक समर्थ नजर आई है वरना कौन सोच सकता था कि भारत सरकार जो पैसे भेजेगी वो पूरा का पूरा गरीब की जेब में किसान की जेब में पहुँच पाएगा लेकिन यह हुआ वो भी तब हुआ जब तमाम सरकारी दप्तर बंद थे ट्रांस्पोर्ट के साधन बंद थे जन्धमन आधार मोबाइल जे ए एम जेम की त्री सक्ति से जुड़ा सिर्फ एक रिफॉर्म था जिसका असर हमने अभी देखा अब रिफॉर्म के उस दाइरे को व्यापक कर रहा है नई उचाई देनी है ये रिफॉर्म्स खेती से जुड़ी पूरी सप्लाई चेन में होंगे ताकि किसान पी ससकत हो और भविश में कोरोना जैसी किसी दूसरे संकत में क्रिशी पर कम से कम असर हो ये रिफॉर्म्स रेशनल टैक्स सिस्टम सररल और सपस्ट नियम कानूं उत्तम इंफर्सक्टर समर्थ और सक्षम हुमन डिसोर्सिच और मजबूत फाइनांचल सिस्टम के निर्माण के लिए होंगे ये रिफॉर्म्स बिजनेस को प्रोसाइद करेंगे निवेश को आकरशित करेंगे और मेकिन इंडिया के हमारे संकल्प को ससक्त करेंगे साथियों आत्म निर्भरता आत्म बल और आत्म विश्वाद से ही संबव है आत्म निर्भरता ग्लोबल सप्लाई चेन में कडीस परधा के लिए भी देश को तयार करती है और आज ये समय की मांग है कि भारत हर्स परधा में जीते ग्लोबल सप्लाई चेन में बड़ी भूमी का निभाए इससे समझते हुए आर्थिक पैकेज में अनेक प्रावधान किये गए है इससे हमारे सभी सेक्टरस की एफिशनसी बढ़ेगी और क्वालिटी भी सुनिस्चिद होगी साथियों ये संकट इतना बड़ा है कि बड़ी से बड़ी व्यवस्ताएं हिल गई है लेकिन इनी परिस्तितियों में हमने देश ने हमारे गरीब भाई बहनों की संगर्ष सक्ति उनकी संयम सक्ति का भी दर्षन किया है खास कर हमारे जो रेड़ी वाले भाई बहने है ठेला लगाने वाले है पट्री पर सामान बेचने वाले है जो हमारे स्रमिक साती है जो गरों में काम करने वाले भाई बहने है उन्होंने इस दोरान बहुत कष्ट जेले है तपच्या किया है ज्याक किया है ऐसा कौन होगा जिसने उनकी अनुपस्तिति को मैसूस नहीं किया अब हमारा कर्तब यह हैं उन्हें ताकत पर बनाने का उनके आर्थिक हितों के लिए कुछ बड़े कदम उठाने का इसे ध्यान में रखते हुए गरीब हो, स्रमीक हो, प्रवासी मजदूर हो हो, पशुपालक हो, हमारे मचवारे साती हो, संगडिक शेत्र से हो या संगडिक शेत्र से हर तब्के के लिए आर्थिक पैकेज में कुछ महत्वपूर्व फैसलों का ऐलान किया जाएगा साथियों, कोरोना संकट ने हमें लोकल मैनुफेक्चरिंग, लोकल मार्केट, लोकल सप्लाइ चेन, इसका भी महत्वप बराबर समझा दिया है संकट के समय में, लोकल ने ही हमारी डिमांड पूरी की है हमें इस लोकल ने ही बचाया है लोकल सिर्फ जरूरत नहीं, बलकि हम सब की जिम्मेदारी है समय ने हमें सिखाया है, कि लोकल को हमें अपना जीवन मंत्र बनाना ही होगा आपको, आज जो ग्लोबल ब्रैंट्स लगते हैं, वो भी कभी ऐसे ही बिलकुल लोकल थे लेकिन जब वहां के लोगों ने उनका इस्तेमान शुरू किया उनका प्रचार शुरू किया, उनकी ब्राणिंग की, उन पर घर्व किया तो वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं वो प्रोड़क्स लोकल से ग्लोबल बन गए हैं इसलिए आज से हर भारतवासी को अपने लोकल के लिए वोकल बनना है न सिर्फ लोकल प्रोड़क्स खरिदने हैं, बल्कि उनका गर्व से प्रचार भी करना है मुझे पुरा विश्वास है कि हमारा देश ऐसा कर सकता है आपके प्रयास होने तो हर बार आपके प्रती मेरी स्रद्धा को और भड़ाया है मैं गर्व के साथ एक बात महसुस करता हूँ यह आपकर था, जब मैंने आपसे देश से खादी खरिदने का आग्रह किया था यह भी कहा था कि देश के हैंडलूम बरकर्स को सपोर्ट करें आप देखिए, बहुती कम समय में खादी और हैंडलूम दोनों को ही डिमांड और विक्री रिकॉर्ड सर पर पहुँच गई इतना ही नहीं, उसे आपने बड़ा ब्रान्ड भी बना दिया बहुत छोटा सा प्रयास था, लेकिन परणाम मिला साथियों, सभी एक्सपर्स बताते हैं, साइंटिस्ट बताते हैं कि कोरोना लंबे समय तक हमारे जीवन का हिस्सा बना रहेगा लेकिन साथ ही, हम ऐसा भी नहीं होने दे सकते कि हमारी जिन्दगी सिर्फ और सिर्फ कोरोना के इर्दगिर्द ही सिमट कर रह जाए हम मास्क पहनेंगे, दोगजदूरी का पालन करेंगे लेकिन अपने लक्षों को दूर नहीं होने देंगे इसलिए लोगडाउन का चौथा चराण लोगडाउन फोर पूरी तरह नए रंग रूप वाला होगा नए नियमों वाला होगा राज्यों से हमें जो सुझाओं मिल रहे हैं उनके आधार पर लोगडाउन फोर इससे जुड़ी जानकारी भी आपको अठारा मैई से पहले दी जाएगी मुझे पूरा भरोसा है कि नियमों का पालन करते विये हैं हम करोना से लड़ेंगे भी और आगे भी बढ़ेंगे साथियों हमारे यहां कहा गया है सर्वम आत्म वशम सुखम अर्थात जो हमारे वश में हैं जो हमारे नियंत्रण में हैं वही सुख है आत्म निर्भरता हमें सुख और संतोष देने के साथ साथ ससक्त भी करती है 21 वी सदी भारत की सदी बनाने का हमारा दाइत्व आत्म निर्भर भारत के प्रण से ही पुरा होगा इस दाइत्व को 130 करोर देशवाशों की प्रान सक्ति से ही उर्जा मिलेगी आत्म निर्भर भारत का ये यूग हम भारत वासी के लिए नूतन प्रण भी होगा नूतन पर्व भी होगा अब एक नई प्रान शक्ति नई संकल्प सक्ति उसे लेकर के हमें आगे बढ़ना है जब आचार विचार करतब भाव से सराबोर हो करमडता की पराकाष्टा हो कौशल्य की पूजी हो तो आत्म निर्भर भारत बनने से कौन रोक सकता है हम भारत को आत्म निर्भर भारत बना सकते हैं हम भारत को आत्म निर्भर बना कर रहेंगे इस संकल्प के साथ इस विश्वास के साथ मैं आपको बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ आप अपने स्वास्त का अपने परिवार अपने करीबियों का जरूर ध्यान रखिए बहुत बहुत धन्यवाद चले तो प्रदार मिंतरी नरेंद्र मोदी संबोधित कर रहे थे देश को और उन्हेंने बताया कि भाई लॉग्डाउन बढ़ेगा लॉग्डाउन फोर आएगा जरूर आएगा लेकिन उसमें बहुत कुछ अलग होगा और एक आर्थिक पैकेज का अइलान कर रहा हूं हाला कि उसमें बहुत सारे एक्सपर्ट्स के अलग अलग राये होंगे और बहुत सारी चीजें हैं जिस पर मंधन करने के जरूरत होगी उसमें लेकिन साथ ही साथ प्रदार मंतरी नरेंद्र मोदी ने ये जरूर बताया है कि लॉक्डाउन फूर होगा और अलग तरह के नियमों के साथ होगा लेकिन एक बात पर लगातार वो जोर दे रहे थे पूरे भाशन के दौरान कि लॉक्डाउन फूर्द हो नहो कुरोना के खिलाफ ये लड़ाई जारी है और इन सब के बीच